हेलो बच्चों, नमस्कार। हम लोग आज इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं business law के बारे में कि business law सर होता क्या है, इसके मेन एलिमेंट्स क्या हैं और business law हमें पढ़ना इतना जरूरी क्यों है। ठीक है, सबसे मेन और important चीज सर exam से रिलेटेड important question, और उससे भी important है आपके लिए कि अगर किसी बच्चे ने business law नहीं पढ़ रखा है या उसके पास notes अवेलेबल नहीं है, तो इस बार हम लोग अपने इस वीडियो में ला रहे हैं आपका important question with notes. तो आपको हर एक क्वेश्चंस को मैं बेहतर तरीके से डील भी करूंगा और साथ में notes लिखने के लिए भी ऑप्शन दूंगा, आप उस पे लिख भी सकते हो और या तो फिर मुझसे आप notes ले भी सकते हो। ठीक है, तो आज इस वीडियो में बहुत कुछ होने वाला है, बहुत कुछ हम लोग सीखने वाले हैं और मेनली तो आप लोगों को पता ही है कि exam बहुत नजदीक है। तो फटाफट हम लोग लेट ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले सर business law होता क्या है, तो याद रखोगे business law, लॉ मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे कानून, कॉन्स्टिट्यूशंस, हमारा जो संविधान बना हुआ है। तो आपके मन में आ रहा होगा सर संविधान लॉ हम लोगों को क्यों पढ़ना है, अगर एज ए commerce स्टूडेंट हो तो सर हम लोगों को commerce में तो लॉ नहीं आना चाहिए। हाँ, ये कोई भी क्रिमिनल लॉ नहीं है, ये हमारा business law है, मतलब रिलेटेड टू द business. हम लोग बिजनेस के बारे में इसमें पढ़ने वाले हैं। देखो समझो, अगर मान लो आप आगे कोई बिजनेस करने जाते हो तो आपको उसके नियम कानून पता होने चाहिए कि मैं किसके साथ कैसा ट्रांजैक्शन करूं और उसमें कौन सा लॉ एप्लीकेबल हो। ठीक है, हो सकता है ना कि हम लोग कोई बिजनेस करने गए और हम लोगों को एब्सेंस ऑफ लॉ, मैंने कोई गलत काम कर दिया या मैंने कुछ उसके एब्सेंस में दूसरे काम कर दिया जिससे हो सकता है कि हम लोगों पे क्लेम हो जाए। ठीक है, या ऐसे भी आप समझ सकते हो कि हमारे पास क्या-क्या अधिकार हैं, सामने वाले के पास क्या-क्या अधिकार है। अगर मैंने कोई सामान किसी चीज को, मान लो मैं ट्रैक्टर देता हूं यूज करने के लिए, वो सामने वाला बंदा ट्रैक्टर यूज करता है और उसे रख लेता है, अपने कब्जे में कर लेता है, तो क्या मैं उस पर केस कर सकता हूं और किस बेसिस पर केस कर सकता हूं? तो ये पूरा का पूरा बिजनेस बेस्ड है। तो सबसे पहले हम लोग इसको पढ़ना सीखेंगे कि इसमें होता क्या-क्या है, कैसे पढ़ा जाता है। तो आइए देखिए, business law में सबसे पहला होता है प्रपोजल, ठीक है, जिसको ऑफर के नाम से भी जाना जाता है। ये आपका हर एक टॉपिक है और इसका सेक्शन मैंने सामने लिख दिया है। सबसे मोस्ट important जो होता है लॉ में वो होता है सेक्शन। ठीक है, जैसे आप देखोगे सेक्शन 2, इसको बहुत सारे लोग सब सेक्शन भी पढ़ते हैं, बट आप जब डेफिनेशन की बात करते हो तो उसको हम लोग क्लॉज बोलते हैं। ठीक है, जैसे यहां सेक्शन 2 क्लॉज ए, ठीक है, आपको ऐसे ही लिखना है, ए कैपिटल नहीं लिखना है, स्मॉल लिखना है सबके साथ। अगर हिंदी वाले बच्चे सुन रहे हैं तो इसको कहते हैं हिंदी में धारा, इसको कहते हैं उपधारा। अब सर प्रपोजल होता क्या है? प्रपोजल मतलब होता है ऑफर। अगर हम किसी के सामने कोई ऑफर रखते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जैसे समझो, मान लो कि ए एक इंसान है जिसने बी को कहा कि भैया मेरे पास एक मोबाइल फोन है, क्या तुम मेरे से एक मोबाइल फोन लेना चाहते हो?
मोबाइल फोन लेना चाहते हो, आप लोग बोलोगे सर कीपैड वाला फोन है, स्मार्टफोन हम लोग लेना चाहते हैं, है ना। अरे भाई छोड़ो ना, मान लेते हैं मोबाइल फोन है। पांच हजार रुपए में ए कहता है बी को कि भैया बी सुनो, क्या तुम मेरा मोबाइल फोन पांच हजार रुपए में लेना चाहते हो? ये क्या है? प्रपोजल। मैंने ऑफर किया बी को। तो कभी भी कोई भी अगर ऑफर किसी सामने वाले व्यक्ति को किया जाता है तो वो प्रपोजल का नाम दिया जाता है, जिसका सेक्शन है टू सबसेक्शन ए। ठीक है, मैं अभी ये डिफाइन कर रहा हूं, आगे जब क्वेश्चन आएगा तो मैं डील करता जाऊंगा विथ नोट्स, आपको नोट्स भी प्रोवाइड होगा। ठीक है, ध्यान से देखोगे। सेकंड कहता है प्रॉमिस। ठीक है, अब प्रॉमिस अगर हम लोगों ने ये कहता है हाँ सर ठीक है हम प्रॉमिस करते हैं, ठीक है, तो वो सेक्शन, इसको एक्सेप्टेंस का नाम भी दिया जाता है, आप इसको प्रॉमिस कहिए या एक्सेप्टेंस कहिए। बी कहता है ठीक है मैं तुम्हारा मोबाइल पांच हजार में खरीदने के लिए तैयार हूं, तो वो क्या हो जाएगा? प्रॉमिस कहलाएगा, सेक्शन टू क्लॉज बी के नाम से। ठीक है, उसमें आपको लिखा गया। सर ये सेक्शन होता क्या है? देखो धारा बना हुआ है, हर एक का कॉन्स्टिट्यूशन लॉ का धारा बना हुआ है, एक्ट बना हुआ है। उस एक्ट को जब निकाल के पढ़ोगे तो वहां उस चीज को डिफाइन किया जाता है कि अगर ऐसी कोई कंडीशन आती है तो आप पर कैसे क्या क्लेम किया जाएगा, आपके पास राइट्स क्या है, ड्यूटीज क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने ए को ऑफ, बी को ऑफर किया कि भैया पांच हजार में मैं मोबाइल बेचना चाहता हूं, इसका सेक्शन क्या हो गया? टू ए। दूसरा, जब बी एक्सेप्ट करता है हाँ भैया दे दो मुझे मोबाइल, तो वो क्या हो गया? सेक्शन टू बी। ठीक, इसके बाद जैसे ही ये दोनों एग्री कर जाते हैं, ए बन जाएगा प्रॉमिसर, बी बन जाएगा प्रॉमिसी। एक हो जाता है प्रॉमिसर, एक हो जाता है प्रॉमिसी। समझ में आ गया? ए हो गया हमारा प्रॉमिसर, बी हो गया हमारा प्रॉमिसी। इसको डिफाइन किया गया है सेक्शन टू क्लॉज सी में, बताया गया प्रॉमिसर कौन होता है, प्रॉमिसी कौन होता है। उसके बाद कंसिडरेशन। अच्छा भैया कंसिडरेशन मतलब क्या होता है? समथिंग इन रिटर्न। ठीक, मैं तुम्हें खून दूंगा, तुम मुझे आजादी दो, सुने हो ना, वैसे ही यहां सुनो, तुम मुझे पैसे दो, मैं तुम्हें मोबाइल दूंगा। यहां पर यह कहना है किसका? ए का। ए कहता भैया सुनो भी, तुमको हम मोबाइल तो दे देंगे, लेकिन उसके बदले तुमको क्या देना पड़ेगा? मुझे पांच हजार रुपए देने पड़ेंगे। तो my consideration is money. And B के पॉइंट ऑफ व्यू से बी कहता भैया पैसा तो दे देंगे, लेकिन उसके बदले तुमको क्या देना पड़ेगा? तुम्हें मुझे अपना मोबाइल देना पड़ेगा। That is called consideration, something in return, जिसको डिफाइन कहा गया क्या? सेक्शन टू क्लॉज डी में डिफाइन किया गया। ठीक है, अच्छा जैसे ही <coughs> ए ने प्रपोजल रखा टू ए, बी ने एक्सेप्ट किया, एक्सेप्टेंस टू बी, ये दोनों हो गए प्रॉमिसर प्रॉमिसी टू सी। अब कहता भैया ए पैसा, बी पैसा दो तुम मुझे, कंसिडरेशन, पैसा दोगे तब मैं तुमको मोबाइल दूंगा, that is consideration to D. उसके बाद जैसे ही ये दोनों एक्सचेंज करना चाहते हैं, बोलते हैं भैया ठीक है अगर मैं पैसा दे दूं तुम मेरा मोबाइल नहीं दिए तो, या मैं तुम्हें मोबाइल दे दूं, तुम मुझे पैसा नहीं दिए तो, तो चलो ना भैया एक एग्रीमेंट बनाते हैं, हम लोग दोनों एग्री कर गए ना, हाँ चलो ठीक है, ये एक एग्रीमेंट बना लेते हैं, हम लोग लिख लेते हैं। तो जब उसको पेपर वर्क में लिख लिया जाता है उसको एग्रीमेंट कहते हैं, ठीक है। एक दो पार्टीज, दो पार्टीज किसी पार्टिकुलर पर्पस के लिए पार्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर एक चीज के लिए सहमत होते हैं, उसको सहमति एग्रीमेंट कहा जाता है। समझ में आ गया? तो यहाँ पार्टिकुलर क्या है, मोबाइल खरीदने के लिए दोनों आपस में सहमत हुए हैं तो वो एग्रीमेंट है, ठीक है, जिसको डिफाइन किया गया है टू क्लॉज ई में। अब एग्री तो कर गए, ठीक। अब आता है रिसिप्रोकल प्रॉमिस। रिसिप्रोकल प्रॉमिस का मतलब होता है मैं तुम्हारे लिए ये करूंगा तो तुम मेरे लिए ये करो, ये होता है रिसिप्रोकल प्रॉमिस। मैं तुम्हें खून दूंगा, तुम मुझे आजादी दोगे, समझ में आ गया? ये रिसिप्रोकल प्रॉमिस होता है। इसको डिफाइन किया गया है टू एफ में। देखो ये हर एक चैप्टर बना हुआ अलग अलग, मैं इसको अभी शॉर्ट में बता रहा हूं, फिर मैं एक एक करके क्वेश्चन वाइज बताता चला जाऊंगा, ठीक है। इसको अभी याद करना, आपको नोट डाउन करना है। वॉइड एग्रीमेंट, वॉइड मतलब होता है बेकार। अगर कोई ऐसा एग्रीमेंट कर लिया जाए जिसका कोई वैल्यू ही नहीं है, वो वॉइड एग्रीमेंट कहलाता है, ठीक है। जैसे मान लो कि तुम मेरे लिए चांद तारे तोड़कर ला दो, मैं तुम्हें दो लाख रुपए दूंगा। अरे भाई फल है जो तोड़ लोगे, चांद तारे क्या फल है जो तोड़ के ले आओगे? नहीं ना, तो ये क्या है, बेकार है ना, कोई मतलब ही नहीं बनता है। या फिर किसी माइनर के साथ, माइनर मतलब अंडर एटीन, अगर 18 साल से कम उम्र के बच्चे के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट करते हो कि भाई तुम मुझे 5 करोड़ रुपए दोगे, मैं तुम्हारे साथ बिजनेस करना चाहता हूं, ये क्या मतलब बनता है? कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। तो ये सारे जो बेकार हैं उसको वॉइड एग्रीमेंट कहा जाता है, ठीक है। याद रखोगे वॉइड एग्रीमेंट जो है कहीं से भी ये नहीं कि पूरी तरह से वो इलीगल होता है, वो लीगल भी हो सकता है, इलीगल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, वो दोनों में डिफरेंस हम लोग आगे पढ़ेंगे। उसको डिफाइन किया गया है टू जी में। अब आता है कॉन्ट्रैक्ट। हम लोग दोनों सहमत तो हो गए, लेकिन बी को मेरे पे भरोसा नहीं है, बोलता भैया तुम पे भरोसा नहीं, चलो कोर्ट चलते हैं और इस एग्रीमेंट को पेपर वर्क करवा लेते हैं कोर्ट से। तो जब भी एग्रीमेंट पेपर वर्क जब कोर्ट से हो जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट को डिफाइन किया गया है सेक्शन टू क्लॉज एच में, ठीक है। और लास्टली आता है वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट मतलब कॉन्ट्रैक्ट तो सही चल रहा था, लेकिन आगे चलकर कोई ना कोई टर्म एंड कंडीशन पे हम लोगों का पक्षपात हो गया या फिर मतभेद हो गया, वो हम लोगों का टूट गया। मतलब जो चलते चलते बीच में लगा कि नहीं तुम मुझे धोखा दे रहे हो, तुम मेरे अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहे हो, तो ये फिर हो जाता है वॉइडेबल, आगे चल के जो बेकार हो जाए, ठीक है, उसको वॉइडेबल कहते हैं। जैसे मान लो कि मैं तुमसे दो लाख रुपए लेकर बिजनेस स्टार्ट करता हूं और मैंने कहा कि साड़ी का बिजनेस हम लोग करते हैं, साड़ी दुकान मैंने दिखला दी, लेकिन बाद में आपको पता चलता है दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल मैं तो तुम्हें इंटरेस्ट दे रहा था, प्रॉफिट दे रहा था, लेकिन बाद में तुम्हें पता चलता है कि साड़ी दुकान के पीछे मैं अफीम बेचता था या कोई इलीगल एक्टिविटीज करता था, ठीक है, तो बाद में तो तुम मेरे साथ नहीं रहोगे, तो तुम बोलोगे मैं तोड़ना चाहता हूं इसको, ये वॉइडेबल हो जाएगा, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट चल तो रहा था सही सब चीज, लेकिन आगे चलकर वो बेकार हो जाता है। या फिर इसको छोटा सा एक ऐसे एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ सकते हो, जैसे हम शराब बेचते हैं, ठीक है, आप लोग बिहार में रहते हो, मैं पहले तो एग्रीमेंट होता था, बार बार आप पैसे देते थे, मैं आपको शराब दे देता था, पैसे देते थे, लीगल तौर पर, इलीगल तौर पर नहीं, लाइसेंस है मेरे पास, आपके पास भी लाइसेंस है, आप बाहर चलाते हो, ठीक है।
तो मैं दे रहा था, लेकिन बीच में क्या हुआ, वहाँ शराब बंद हो गई, ठीक है। तो पहले से जो एग्रीमेंट चल रहा था वो तो ठीक था, लेकिन बीच में फिर क्या हो गया, वो बेकार हो गया, क्योंकि अब वहाँ सप्लाई नहीं हो सकता, वहाँ आपका बार बंद हो गया, मेरा भी कारोबार खत्म हो गया, समझ में आ गया, तो वो वॉइडेबल हो जाएगा। तो ये सारे पॉइंट्स हैं, आप इसको कॉपी कर लें और इसके सेक्शन को जरूर याद कर लें, ठीक है। अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे आगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको, तो जल्दी से फटाफट इसको कॉपी करें। कॉपी हो गई, और अगर नहीं भी हुई है तो आप पॉज करके इसको कॉपी कर लें सारे को, या स्क्रीनशॉट लेकर रख लें, लेकिन जरूर इसको पढ़ोगे और याद करोगे। मैंने जो एग्जांपल दिया इसके थ्रू आपको याद कर लेना है। अब हम लोग चलते हैं अपने मेन मेन क्वेश्चंस की और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टॉपिक्स क्या है सर, और उसको नोट डाउन आप लोग करते चले जाओगे। चलिए, तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन पढ़ लेना है, what do you mean by contract. Contract होता क्या है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, मेन एलिमेंट्स क्या क्या है कॉन्ट्रैक्ट का, ठीक है। तो देखोगे सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कॉन्ट्रैक्ट का मैं वो बता रहा हूं, आप नोट डाउन करना चाहते हो तो नोट डाउन करोगे। The English terms contract has been derived from the Latin term contractuus, which means mutual consent. Mutual consent का मतलब होता है आपसी सहमति। तो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कहां से आया है, लैटिन वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है कॉन्ट्रैक्चुअस, जिसका मतलब होता है आपसी सहमति, म्यूचुअल कंसेंट, ठीक है। Therefore, it can be said that when two or more person agree to work together on mutually agreed terms for profit sharing or against remuneration, then such an agreement become a contract. ठीक है, तो यहां पर कहता है कि जब दो या दो से ज्यादा लोग आपसी सहमति करते हैं, किस लिए, कि हम साथ में काम करेंगे, म्यूचुअल वर्क करेंगे, या म्यूचुअली एग्रीड होते हैं प्रॉफिट शेयरिंग करने के लिए, कुछ भी हो सकता है। देखो पार्टनरशिप में हम लोग क्या है, पार्टनरशिप एक रिलेशन है दो या दो से ज्यादा पर्सन के लिए, वो एग्री क्या करते हैं कि शेयर प्रॉफिट हम लोगों को बांटना है, तो कोई भी सामान, यहाँ ए और बी क्या किया था, एग्री किया था कि मैं तुम्हारे मोबाइल को ले लूंगा। तो कभी भी जो दो पार्टीज वो एग्री करते हैं कुछ भी करने के लिए, या रेम्यूनरेशन, रेम्यूनरेशन मतलब होता है पारिश्रमिक, मैं तुम्हारे लिए जो परिश्रम कर रहा हूं, मैं तुम्हारे लिए जो काम कर रहा हूं, उसके बदले तुम मुझे क्या दोगे, या तो पैसा दोगे या तो कुछ वैल्यूएबल आइटम्स दोगे, ठीक है। Then such agreement become a contract, तो वो एग्रीमेंट क्या हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है जब वो लॉफुल हो, ठीक है, जब हम कोर्ट से उसको साइन करवा लें तो वो कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है। इट मे बी वर्बल और रिटन, ये राइटिंग में भी हो सकता है, हम लोग लिखकर भी कर सकते हैं, हम लोग बोलकर भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ए और बी बोलकर भी एग्रीमेंट कर सकते हैं कि मैंने तुम्हें, तुम्हारे लिए ये किया, तुम मेरे लिए ये करो, ठीक है। अब बोलोगे सर लिखकर तो समझ में आ गया कि हम लोग अगर लिखकर कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं और इसके अकॉर्डिंग ये काम नहीं करता तो हम इस पर केस कर सकते हैं, लेकिन बोलकर सर अगर मैंने बोला और वो सामने वाला पलट गया तो, तो याद रखोगे कि जब भी हम लोगों का वर्बल कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है तो उसके लिए क्या किया जाता है, हम लोगों को एविडेंस दिए जाते हैं, मतलब गवाह जिसको कहते हैं कि हम अगर जो बातें बोल रहे हैं वर्बली तो मेरे तरफ से पांच गवाह, तुम्हारे तरफ से पांच गवाह, ये ऐसा किया जाता है वर्बल में, ठीक है, ये याद रखोगे। तो रिटर्न भी हो सकता है और ओरल भी हो सकता है, वर्बल भी हो सकता है।
अब कुछ आपके डेफिनेशन दिए गए हैं, कुछ, अ, ऑथर्स ने इसका डिफाइन किया है, आप उसका नोट डाउन कर लोगे। जैसे सैलमंड क्या कहते हैं, according to the Salmond a contract is an agreement creating and defining rights and obligation between the parties. ठीक है, सैलमंड जी कहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट क्या है, एक एग्रीमेंट है जो क्या क्रिएट करता है, क्रिएट करता है और डिफाइन करता है, बताता है कि आपके पास क्या अधिकार है, आपके क्या ऑब्लिगेशन है, आपको क्या करना चाहिए। जैसे अगर मैंने पैसे ले लिए तो मेरा ऑब्लिगेशन क्या बनता है, मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं इसको मोबाइल दूं, या अगर मैं इसको मोबाइल दे देता हूं तो मेरे पास क्या अधिकार है इससे पैसे लेने के लिए। समझ में आ रही है ना बातें। अगर मैं एक पेंटर हूं, आपका घर पेंट करता हूं, तो क्या मेरे पास अधिकार है आपसे पैसे लेने के लिए कि आप पेंट करवा के बोले भैया जाओ जय श्री राम राम राम, हम नहीं पैसा देने वाले। समझ में आया? तो क्या ऐसा हो सकता है? हम ग्रोसरी आइटम्स खरीदते हैं, राशन की दुकान से राशन खा लिया और राशन वाले को बोले ठेंगा कुछ ना देंगे ले जाओ, नहीं सर ऐसा नहीं हो सकता। तो ये सारी चीजें कहां डिफाइन की गई है, कॉन्ट्रैक्ट में बताई गई है कि आपके पास क्या-क्या अधिकार है। चलिए उसके बाद हम लोग देखेंगे दूसरा, सर फ्रेडरिक पॉलक के क्या कहते हैं, according to sir Frederick Pollock every agreement and promise enforceable at court of law is a contract. कोई भी एग्रीमेंट, ये दोनों एग्री किए थे ना, अगर कोई भी एग्रीमेंट या प्रॉमिस लॉ के थ्रू आ जाए, लॉ के नजर में आ जाए, लॉ उसको इन्फोर्स करे, तो उसको हम लोग कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। ठीक है, बात आ गई समझ में। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने कोर्ट से ये कॉन्ट्रैक्ट करवा लिया, कोर्ट से बनवा लिया ये पेपर, रिटन डॉक्यूमेंट्स, कि भैया मैं इसे मोबाइल दूंगा और ये मुझे पांच हजार रुपए देगा, क्लियर ना। तो अब इसमें क्या होगा, ये होगा कि अगर मैं इसको मोबाइल दे देता हूं और ये पैसा नहीं भी देता तो मैं निश्चिंत हूं, मैं इससे मांगने नहीं जाऊंगा, मैं कहां जाऊंगा, कोर्ट जाऊंगा, और वो लीगल पेपर डॉक्यूमेंट्स मैं दिखाऊंगा कि देखो भैया इसने मुझसे कहा था कि मैं पांच हजार रुपए दूंगा, अभी तक नहीं दिया। तो कोर्ट फिर इसको इन्फोर्स करेगी भैया उसके पैसे वापस करो, that is enforceable by law. ठीक है, तो कोई भी एग्रीमेंट, कोई भी promise enforceable by law is called a contract. ठीक है, ये आपको याद कर लेने हैं, आपने लिख लिया होगा। अब मेन जो है आपका सेक्शन टू एच, जो मैंने बताया था, टू एच के अकॉर्डिंग कॉन्ट्रैक्ट को डिफाइन किया गया। देखो सेक्शन टू एच के अकॉर्डिंग कॉन्ट्रैक्ट को डिफाइन किया गया, ठीक है। तो वहां according to the section two H of the Indian contract act 1932, हमेशा याद रखोगे 1932 का कॉन्ट्रैक्ट हम लोगों का एक्ट बनाया हुआ है। तो 1932 के अकॉर्डिंग हम लोगों को क्या कहता है, डिफाइन करता है agreement enforceable at law is called contract. कोई भी जो एग्रीमेंट है इन्फोर्सेबल होगा लॉ के थ्रू, वो क्या कहलाएगा, कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा। ठीक है, तो contract is an agreement enforceable by law. ठीक है, आगे क्या कहता है, आगे देखोगे डेफिनेशन आप लिखोगे, नोट डाउन करते चले जाओगे। अगर आपको नोट डाउन नहीं कर पा रहे हो तो पॉज कर लो वीडियो को, नोट डाउन कर लो, फिर मेरी बातें सुनो कि इसको मैं, मैंने क्या डिफाइन किया है। ठीक है, मैं हर एक क्वेश्चन का नोट्स आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को दिखा रहा हूं। ठीक है, according to the section 10 of the Indian contract act 1872, ठीक है, all agreement are contract if they are made by free consent of the parties. हर एक एग्रीमेंट जो है वो क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है, अगर वो पूरी तरह से फ्री है, किसी के दबाव में आकर आपने काम नहीं किया, अगर पूरी तरह से वो फ्री बनाया गया है, फ्री मतलब समझ रहे हो ना, अगर मैंने आपको गन पॉइंट लगा दिया कि भैया कॉन्ट्रैक्ट करो ही, तब तो आप डर के मारे साइन कर दिए, लेकिन क्या वो एक्चुअली में कॉन्ट्रैक्ट हुआ? नहीं हुआ। समझ में आ गया? ये आप याद रखोगे। अगर आपको कोई फोर्सफुली काम करवाया गया है तो बाद में आप उसको डिनाई कर सकते हो, बाद में वो कॉन्ट्रैक्ट वापस हो सकता है। क्लियर है? तो सबसे पहले फ्री होकर करना है। आगे, competent to contract for a lawful consideration and with a lawful object. एक लॉफुल काम करने के लिए लॉफुल कंसिडरेशन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम काम करवा लिए और अनलॉफुल चीज दे दिए, जैसे हम आपको अफीम दे दिए, गांजा दे दिए, जानते हो ना इंडियन हैम्प गांजा, ठीक है, अफीम दे दिए, ड्रग्स दे दिए, कुछ भी दे दिए, नहीं, ऐसा नहीं। लॉफुल जो चीजें होती है हमको वही काम करना है। या लॉफुल एक्ट के लिए आप बोलोगे सर इसकी शादी रुकवानी है, आपको मैं इतना पैसा दे रहा हूं, इसकी शादी रुकवा दूं, नहीं, ऐसा नहीं होता, ये अनलॉफुल एक्ट है, लॉफुल नहीं है। या फिर दहेज वाला जो मैटर होता है, ये सब क्या है, अनलॉफुल एक्ट है, लॉफुल नहीं है। ठीक है, बात आ गई समझ में, क्लियर है? आगे आगे हम लोग बढ़ेंगे और आगे की ओर पढ़ेंगे। कहता है for a lawful consideration and with a lawful object and the not hereby expressly declared to be void. ठीक है, कोई भी इसको वॉइड, बेकार नहीं कहा है, अगर वो बेकार है तो कभी भी वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। जैसे मैंने बताया था माइनर के साथ कोई भी कॉन्ट्रैक्ट, एक बच्चे को मैंने, सुनो, एक बच्चा था, ठीक है, मैंने क्या किया ना, उसके पास 5000 करोड़ की प्रॉपर्टी थी, मैंने उसको बहुत अच्छे से फुसलाया बहलाया, भैया ले लो, सुनो ना, अपनी 5000 की प्रॉपर्टी मेरे को दे दो, मुझे साइन कर दो। वो बोलता है ऐसा कैसे? तो मैंने कहा चलो ठीक है, मैंने चॉकलेट ला के उसको दिए, कुछ चॉकलेट्स की भाई ले लो और साइन कर दो। बच्चा बहुत तेज निकला, बोलता नहीं ऐसा नहीं, पैसा हमको चाहिए, पैसा हम ऐसे नहीं देंगे। मैंने कहा चलो ठीक है। मैंने क्या किया, 500 रुपये निकाल के दिए, नहीं मान रहा, 1000 रुपये, बोला इतना कम पैसा। मैंने बोला इसको ऐसे नहीं चलेगा। मैंने क्या करवाया, 500 करोड़ की प्रॉपर्टी थी, मैंने क्या करवाया, 10 लाख रुपए 10-10 रुपए के नोट करवाए और पूरा रूम भर दिया। मैंने बोला लो इतना पैसा। अब वो बच्चा देखता रही यार इतना सारा पैसा, 10 लाख रुपए, 10 लाख में ही मान गया, 500 करोड़ की प्रॉपर्टी, उसको क्या पता कितना पैसा है। अब वो साइन करके मुझे दे देता है वापस, बात को समझोगे। अब साइन करके मुझे दे दिया तो मेरे पास तो आ गया। तो क्या ये सही कॉन्ट्रैक्ट हुआ? नहीं सर, ये कॉन्ट्रैक्ट सही नहीं हुआ, क्योंकि वो आगे चलकर वॉइड हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। जैसे ही वो कोर्ट के पास जाएगा, कोर्ट देखेगी अच्छा माइनर के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, फाड़ के फेंक देगी वो प्रॉपर्टी, फिर से वो उस बच्चे के पास वापस चली जाएगी। ठीक है, अब बोलोगे सर 10 लाख रुपए तो मेरे पास वापस आ जाएंगे, नहीं, वो भी उसके पास रह जाएगा, 10 लाख भी जाएगा, प्रॉपर्टी भी जाएगी, ये याद रखोगे। ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहां पर इसको डिफाइन किया गया है, ठीक है, object not hereby the expressly declared to be void. ठीक है, आगे कहता है इसके मेन इसेंशियल एलिमेंट्स क्या-क्या हैं, तो इसेंशियल एलिमेंट्स नोट डाउन करोगे। सबसे पहला इसेंशियल एलिमेंट्स है ऑफर एंड एक्सेप्टेंस। एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्या होना चाहिए, ऑफर होना चाहिए जैसे मैंने अभी बताया, और दूसरा एक्सेप्ट करेगा तभी जाकर वो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। अदरवाइज मैंने ऑफर ही नहीं किया या मैंने ऑफर किया लेकिन उस सामने वाले ने एक्सेप्ट ही नहीं किया, तो बात तो वहीं खत्म हो गई ना, आगे तो जाएगा ही नहीं, कॉन्ट्रैक्ट बनेगा ही नहीं। दूसरा, intention to create legal relationship. हमारा कहीं ना कहीं से इंटेंशन होना चाहिए कि हम लोग एक लीगल रिलेशनशिप क्रिएट कर रहे हैं, ना कि उसको धोखा दे रहे हैं। ठीक है, कहीं से ऐसा नहीं है कि अरे भाई दे दो ना मुझे पैसे, मैं तुम्हें तुम्हारा ये काम कर दूंगा, मैं तुम्हारा घर पेंट कर दूंगा, लेकिन मुझे पता है कि मैं तुम्हारा घर पेंट नहीं करूंगा, मैं लेके भाग रहा हूं। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमेशा जो होना चाहिए वो लीगल इंटेंशन होना चाहिए, एक, अ, रिलेशनशिप क्रिएट होगा। क्योंकि देखिए हमेशा जब भी कॉन्ट्रैक्ट बनता है ना तो रिलेशनशिप क्रिएट करवाता है। जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि भाई मुझे 10 लाख रुपए दो, मेरे साथ बिजनेस करो, तो अगर हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करवाएंगे तो आपका और मेरा रिलेशन क्या होगा, आप मुझे अभी नहीं पहचान रहे हो, हमारा कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं कॉन्ट्रैक्ट करवाऊंगा आप मेरे पार्टनर बन जाओगे, समझ गए। तो वहां पर एक रिलेशनशिप क्रिएट करता है। Competence of parties to do a contract, ठीक है, वे सारे पार्टीज जो कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं वही लोग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होंगे। जैसे अभी मैंने बताया माइनर, ठीक, वो नहीं कर सकता, बच्चा नहीं कर सकता, या अनसाउंड माइंड, जैसे बहुत सारे लोग होते हैं इडियट होते हैं, पागल होते हैं, लुनेटिक होते हैं, ठीक है, या ड्रंकर्ड, शराबी के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट करोगे नहीं, नहीं हो सकता, क्योंकि तो नशा में बोलेगा अरे नहीं होता है कि दो पैग लगाने के बाद तो तुम मेरे दोस्त हो, तुम मेरे भाई हो, तुम मेरे ये हो, मैं सारा प्रॉपर्टीज तुम्हें लिख दूंगा, और रात में लिख के भी चले गए, पता चला सारा सुबह जब नशा टूटा तो फिर देखते हैं भैया मैंने तो क्या किया, अपना सारा प्रॉपर्टीज आपको लिख दिया। तो ऐसा नहीं होता, ड्रंकर्ड के साथ कोई भी नहीं होता। या फिर ऐसा समझ सकते हो गजनी अगर आप लोग देखे होगे, आमिर खान, देखो कभी कभी वो पागल हो जाता है, कभी कभी वो ठीक हो जाता है, तो जब वो पागल रहता है उसको जब कुछ याद नहीं रहता तो उसके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया सकता। तो ये कंपिटेंस ऑफ पार्टीज का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट कहता है free and genuine consent of parties, ठीक है, हमेशा फ्री और जेन्युइन कंसेंट होना चाहिए, मतलब जो सहमति है हमारी वो पूरी तरह से फ्री होना चाहिए, कहीं भी किसी के दबाव में नहीं आना चाहिए। अगर दबाव में आप काम कर रहे हो तो वो कभी कहीं से भी वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, जिसमें आपको पढ़ना है coercion, undue influence, fraud, misrepresentation और मिस्टेक, जो मैं आगे आने वाले क्वेश्चंस में डील करने करूंगा इस चीजों को, ठीक है। तो याद रखोगे कहीं से फोर्सफुली आपको नहीं करवाया जाएगा, ये फ्री कंसेंट नहीं हुआ। नेक्स्ट कहता है लॉफुल कंसिडरेशन एंड ऑब्जेक्ट। हमेशा जो कंसिडरेशन होना चाहिए वो लॉफुल होना चाहिए, अनलॉफुल कंसिडरेशन नहीं होना चाहिए, ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। जैसे बताओ कि, उम, मान लो कि मैंने तुम्हारा कोई काम कर दिया, ठीक है, मैंने कोई काम किया, तुमने कहा था कि ठीक है सर आप ये काम कर दो, मैं आपको पैसे दूंगा या कुछ भी चीजें दूंगा, मैंने आपको या मैंने आपको अपना घर दे दिया 10 लाख का, ठीक, मैंने आपको 10 लाख का घर दिया तो आप मुझे क्या दोगे, 10 लाख दोगे। आप बोलते हो 10 लाख रुपए तो नहीं है सर, लेकिन 10,000 करोड़ के दुआएं ले जाओ।
अब भैया दुआ का क्या वैल्यू होता है? ऐसे अगर आप देखोगे नॉर्मल लाइफ में तो बोलेंगे कि नहीं दुआ का तो वैल्यू है, but in the eye of law, law कहता है उसका कोई वैल्यू नहीं, मेरे सामने कोई लॉफुल कंसिडरेशन नहीं है, समथिंग इन रिटर्न जो हो रहा है वो कोई लॉफुल नहीं है, ठीक है, तो लॉफुल होना चाहिए। आगे कहता है सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, हमेशा सर्टेन चीजें होनी चाहिए, अनसर्टेन चीजें नहीं होनी चाहिए। जैसे यहां पर मैं मोबाइल दिखाया इसको कि देखो भैया ये मोबाइल है, अगर मैं इसके सामने पांच छह मोबाइल सिर्फ निकाल कर टेबल पे रख दूं, एक वीवो है, एक आईफोन है, एक नोकिया है और बहुत सारा कुछ है, सैमसंग है, और मैं बोलूँ कि सुनो ना, मुझे ना लगता है ना कि मैं, अ, एक मोबाइल पाँच हज़ार रुपये में बेचना चाहता हूँ, भैया वो तो सामने वाला बोलेगा आईफोन लेना है। अच्छा क्या मैं आईफोन देना चाहूँगा उसको पाँच हज़ार में? नहीं, मैं तो वीवो ओप्पो देना चाहूँगा, मतलब जो सस्ता वाला मोबाइल है मैं उसको देना चाहूँगा। तो यहाँ पर देखो क्या होगा कि हमारा जो भी ऑब्जेक्ट होगा वो क्लियर होना चाहिए, ठीक है, सर्टेनिटी, सर्टेन होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है पॉसिबिलिटीज ऑफ परफॉर्मेंस। कॉन्ट्रैक्ट तभी बनेगा जो पॉसिबल चीजें हैं, इम्पॉसिबल चीजें कभी भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन सकता। समझ में आया? मरे हुए को सर जिंदा कर दो, मैं तुम्हें दस लाख रुपए देता हूं, ऐसा डॉक्टर के साथ मैंने कोई कॉन्ट्रैक्ट करवा लिया, क्या ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट होगा? बिल्कुल भी नहीं होगा। समझ में आ गया? ये कहता है, ठीक। And last one, agreement not hereby expressly declared to be void और इलीगल, ठीक है, कहीं से भी जो एग्रीमेंट है वो डिक्लेयर नहीं होना चाहिए वॉइड और इलीगल, कहीं से भी नहीं होना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स है, इस पॉइंट्स को मैंने समझा दिया, इसको आप डील कर सकते हो, नोट डाउन भी कर सकते हो इस चीजों को। समझ में आ गया? ये है इसके इसेंशियल एलिमेंट्स, ठीक है। ये था हमारा कॉन्ट्रैक्ट। तो देखो मैं ऐसे ही करके हर एक क्वेश्चंस को डील करता चला जाऊंगा और आप उसको नोट डाउन भी करते चले जाओगे, ठीक है। नोट डाउन करते चले जाइए, इसका सारा जितना भी नोट्स है मैं आपको अभी शेयर कर दे रहा हूं। इसके सारे, अ, चीजों को, कॉन्ट्रैक्ट को एक बार फिर से आप लोग देख लें। अगर आप नहीं लिख पाए हो, आपसे छूट गया है, तो आप इसको फिर से नोट डाउन कर लें। हमारा सेकंड क्वेश्चन है एग्रीमेंट। सर एग्रीमेंट्स क्या होते हैं और काइंड्स ऑफ एग्रीमेंट्स हैं क्या, ठीक है। तो सबसे पहला डेफिनेशन आप लोग लिखोगे, an agreement give birth to a contract, an agreement is the necessary to outcome of the consenting minds, ठीक है। एग्रीमेंट क्या होता है? अगर किसी चीज पर हम लोग सहमत है, किसी बात पर हम लोग सहमत हैं, तो उस चीज को हम लोग क्या कहते हैं? एग्रीमेंट कहते हैं। They are agree to buy a mobile and pay for rupees five thousand for this mobile, ठीक है। ये चाहते हैं, ये सहमत है कि भैया तुम मुझे मोबाइल दो, मैं तुम्हें पैसे दूंगा, मैं एग्री करता हूं, दैट इज एग्रीमेंट, ठीक है। और वहीं से कॉन्ट्रैक्ट का जन्म होता है, क्योंकि बिना एग्रीमेंट के कॉन्ट्रैक्ट बनेगा ही नहीं बनेगा। पहले एग्रीमेंट होगा तब जाकर वो इलीगल हुआ तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, और अगर लीगल हुआ तो जाकर वो कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा, ठीक है। तो यहां पर 1872 के अकॉर्डिंग क्या बताया गया है आपका एग्रीमेंट को, और एग्रीमेंट का सेक्शन अगर आप देख पा रहे होगे तो सेक्शन कितना है, 2 क्लॉज ई में डिफाइन किया गया है। कहता है according to the section 2 clause E of Indian contract act 1872, आपको ये याद रखना है 1872, 1872, ठीक है, ये याद रखना है। Every promise and every set of promise forming the consideration for each other, every promise and every set of promise, या तो कोई भी एक प्रॉमिस करेंगे या हो सकता है कि दो चार काम हो, दो चार प्रॉमिस आपने मुझसे करवाया हो, मैं वो सारे, जैसे आप मुझसे प्रॉमिस करवा रहे हो सर ये वाला वीडियो तो हो गया, इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी से फटाफट बना दें, और या फिर मुझे और भी नोट्स प्रोवाइड कर दें, सर कॉर्पोरेट का भी वीडियो बना दीजिए और एडवर्टीजमेंट है सर उसका भी, तो ऐसा आप करवा रहे हो, ये सेट ऑफ प्रॉमिस है। समझ में आ गया? अच्छा एक और चीज, मैं इसको तो डील कर दे रहा हूं, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा, आप लोगों को पसंद आया, नेक्स्ट वीडियो अगर चाहिए आप प्लीज कमेंट करें, लोगों के साथ शेयर भी करें, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप देखकर रख लें, लोगों का भला ना करें, समाज सेवा भी करें, दूसरों को भी बताएं, वो भी थोड़ा पढ़ लें, थोड़ा सा लिख लें, एग्जाम में जाकर उनको भी शेयर करें, ठीक है। तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपको लगता है कि सर हाँ और भी थोड़ा बहुत डाउट रह गया है, इस, इस टॉपिक को मुझे समझना है, ये मुझे समझ नहीं आया, तो आप प्लीज कमेंट कर दो। अगर पॉसिबिलिटीज बनी तो इस संडे को मैं आप लोगों को लाइव क्लासेस दे दूंगा जिसमें आप सारे अपने डाउट्स को क्लियर कर लोगे, ठीक है। वो लाइव सेशन में आप आकर अपने सारे डाउट्स को क्लियर कर लोगे मेरे से, ठीक है, समझ में आ गया। और मैं उस समय आपको कमेंट्स में टाइमिंग वगैरह भी शेयर कर दूंगा या फिर मैं पब्लिश कर दूंगा कि हाँ इतने बजे से आपका जो है संडे को होने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम्स हुई तो मैं लाइव क्लासेस दूंगा, अगर आपको प्रॉब्लम नहीं है तो फिर मैं नहीं दूंगा, फिर ऐसे ही वीडियोस बना दूंगा। जो भी प्रॉब्लम हो आप प्लीज कमेंट करें, ठीक है। तो यहां पर कहता है every promise and every set of promise forming the consideration for each other, ठीक है, हम एक दूसरे के लिए एक कंसिडरेशन के लिए क्या कर रहे हैं, एग्री कर रहे हैं, इट इज एन एग्रीमेंट, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एग्रीमेंट कहते हैं, ठीक है। अब कहता है सेक्शन, याद रखोगे पैरा चेंज करना है आपको, लिखना है section two F, when the person to whom the proposal is made signifies his assent thereto। जब हम किसी पर्सन को कोई प्रपोजल रखते हैं और उसमें वो अपनी सहमति को प्रकट करता है, the proposal is said to be accepted, तब उसको कहा जाता है कि ये प्रपोजल जो है एक्सेप्टेड हो गया है, ठीक है। And proposal when accepted become a promise, और जैसे ही वो एक्सेप्ट हो गया मतलब वो प्रॉमिस बन चुका है, वो एग्रीमेंट हो चुका है, एग्री कर लिया है, ठीक है। Thus proposal which is accepted is known as a promise, तो वो प्रपोजल हम लोगों का प्रॉमिस बन जाता है, ठीक है। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, कम से कम दो लोग होंगे, मैं खुद से तो खुद के लिए प्रॉमिस करूंगा नहीं, है ना, ऐसा तो नहीं कर सकता। मैं, मेरे लिए कितने लोग होने चाहिए? दो लोग होने चाहिए कि भैया मुझे ये सामान खरीदना, ये करना। देखो ये बेसिकली जो है ये पूरी तरह से बिजनेस लॉ है, ठीक है। आप किसी चीज के लिए प्रपोजल रख रहे हो, जैसे एक बच्चे ने कहा था कि सर अगर मैं किसी को शादी के लिए प्रपोजल रखता हूं तो क्या भी इसी सेक्शन में आएगा? भैया सुनो, शादी कोई बिजनेस नहीं है, ये बिजनेस लॉ मैं पढ़ा रहा हूं, शादी ब्याह थोड़े करवा रहा हूं, पंडित जी मैं दिखता हूं क्या? समझ में आ गया? तो याद रखोगे यह शादी ब्याह नहीं चल रहा है, यहाँ क्या चल रहा है, बिजनेस एक्टिविटीज चल रही है, उसके लिए मैं प्रपोजल रख रहा हूं। क्लियर? चलिए, और आगे क्या कहता है, टू और मोर पार्टीज, दो या दो से ज्यादा लोग होने चाहिए, ठीक है। म्यूचुअल कंसेंट होना चाहिए, आपसी सहमति होनी चाहिए, ठीक है, ये याद रखोगे। तीसरा कहता है लीगल रिलेशनशिप, कोई भी रिलेशनशिप जो होना चाहिए वो लीगल होना चाहिए। बच्चे के साथ हम माइनर के साथ या ड्रंकर्ड के साथ नहीं कर सकते हम लोग, कॉन्ट्रैक्ट बताया था मैंने। Mutual communication which is properly understood, और मैं जो समझाना चाह रहा हूं इसको कि भैया ये पैसा लो, मेरे से मोबाइल ले लो, ये अच्छे से समझ पा रहा हूं। अगर ये कोई कंफ्यूजन में, जैसे मैंने बताया ना, वो चार पांच मोबाइल मैंने रख दिया, बोला बेचना चाहता हूं, ये कंफ्यूज हो गया बेचारा पूरा, तो वो कहीं से भी एग्रीमेंट नहीं बनेगा, ठीक है। और कंसिडरेशन तो होना बहुत जरूरी है। जैसे अगर <clears throat> मैं इसे कहता हूं कि मैं तुम्हें मोबाइल दूंगा, ठीक है, बात को समझो, मैं तुम्हें मोबाइल दूंगा, तुम आ जाना घर, और ये घर आता है, मैं इसको मोबाइल नहीं देता हूं, तो क्या ये मुझ पर केस करेगा? हाँ सर करेगा। अच्छा मुझे बताओ, मैं ऐसे ही बी को, या आप लोग मुझे बुलाते हो सर इतना पढ़ा रहे हो, आओ मेरे घर चाय पी लो, मैं आपके घर नहीं आता, तो क्या आप मुझ पर केस कर दोगे? नहीं, उस टाइम पर केस नहीं होगा। क्यों नहीं होगा सर? एब्सेंस ऑफ कंसिडरेशन। यहां पर याद रखोगे, मैं अगर इसको मोबाइल दे रहा हूं तो उसके बदले भी मुझे कुछ मिल रहा है। मैं आपके घर आ रहा हूं चाय पीने, मुझे क्या मिलेगा? सर आपको तो चाय मिलेगा, तो आपको क्या मिलेगा? कुछ नहीं। बोलोगे सर खुशी मिलेगी। खुशी का कोई वैल्यू है हमारे नजर में? As a teacher, as a student हम लोगों को बहुत वैल्यू है, but in the eye of law उसका कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया। तो याद रखना चाहिए आप लोगों को कि कंसिडरेशन का होना बहुत जरूरी है कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट के लिए। जब तक कंसिडरेशन नहीं होगा कभी भी वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनने वाला है। क्लियर है ना? तो ये सारी चीजें आपको डेफिनेशन में कर लेनी है, किसके लिए? एग्रीमेंट के लिए, ठीक है। अब जो है काइंड्स ऑफ एग्रीमेंट, कितने तरह के टाइप्स ऑफ एग्रीमेंट है ये आपको पढ़ने हैं, लिखने हैं। तो पहला एग्रीमेंट आप देख पा रहे हो on the basis of enforceability. अगर इन्फोर्सेबल लॉ के अकॉर्डिंग बताया जाए तो इसको दो पार्ट में बांटा गया है, एग्रीमेंट एज अ कॉन्ट्रैक्ट, अगर कॉन्ट्रैक्ट बनेगा तो लॉ को इन्फोर्स करेगा। दूसरा वॉइड एग्रीमेंट, दूसरा है वॉइड, बेकार भैया एग्रीमेंट बनेगा ही नहीं, ठीक है, या तो बनेगा, बनेगा तो लॉ फोर्स करेगी, या तो बनेगा ही नहीं। दूसरा on the basis of legality, legality के अकॉर्डिंग या तो लीगल होगा या तो इलीगल होगा। लीगल चीजें भी जानते हो, इलीगल चीजें भी जानते हो। बिना लाइसेंस के कोई काम कर रहे हैं वो इलीगल है। किसी का मर्डर कर दे रहे हैं, भैया मैं तुम्हें पैसे दे रहा हूं, मर्डर कर दो, रेप कर दो, कुछ भी कर दो, ये सारा इलीगल केसेस होता है। समझ में आ गया?
और लीगल एग्रीमेंट तो जानते ही। नेक्स्ट है on the basis of performance, ठीक है, परफॉर्मेंस के बेसिस पर कहता है पहला एग्जीक्यूटेड एग्रीमेंट। एग्जीक्यूटेड मतलब जो काम हो चुका है, एग्जीक्यूटेड एग्रीमेंट मतलब जो काम हो चुका है, याद रखोगे, उसके लिए हम एग्रीमेंट बना रहे हैं। दूसरा होता है एग्जीक्यूटरी एग्रीमेंट, इसका मतलब होता है काम बाकी है, होने वाला है, काम अभी पूरा नहीं हुआ, उसके लिए हम एग्रीमेंट बना रहे हैं, ठीक है। तो एग्जीक्यूटरी में दो तरह का बनाया गया है, यूनिलैटरल और बाइलैटरल। यूनिलैटरल का मतलब होता है कि हम लोगों ने जो भी एग्रीमेंट बनाया है वो एक सिंगल पर्सन काम करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर आप मुझे कह रहे हो सर आप मुझे पढ़ा दो, मैं आपको कुछ गुरु दक्षिणा दे देता हूं, ठीक है। मैंने बोला हाँ भैया चलो ठीक है। आप यहां पर मुझे पैसे दे रहे हो, मैं आपके लिए काम कर रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, या उन्हीं यूनिलैटरल में एक तरफ से काम हो रहा है, दोनों तरफ से नहीं हो रहा है। अच्छा मैंने क्या कहा कि ठीक है भाई मैं तुम्हें पढ़ा तो दूंगा लेकिन तुम भी मेरे बच्चे को पढ़ा दो, ये हो गया बाइलेटरल, मैं तुम्हें पढ़ा दूंगा तुम भी मुझे पढ़ा देना, ठीक है, ये बाइलेटरल दोनों तरफ से काम हो रहा है, ठीक है। आगे कहते हैं on the basis of the method of formation. अब फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग होता है एक्सप्रेस एग्रीमेंट और इंप्लाइड एग्रीमेंट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और समझने लायक भी है, आप ध्यान से देखें। एक्सप्रेस एग्रीमेंट मतलब जो बोल करो लिख करो वो एक्सप्रेस्ड होता है। हम एक्सप्रेस कर रहे हैं ना भाई, आपको बता रहे हैं भैया मुझे ये सामान चाहिए मुझे दे दो, या मैंने लिख कर दिया भैया ये सामान मुझे दे दो, that is the express agreement. Implied agreement इसके अपोजिट साइड होता है अदर हैंड, जिसमें ना ही बोला जाता है ना ही लिखा जाता है। तो बोलोगे सर कैसे, इशारा में? नहीं, इशारों में नहीं होता है। याद रखोगे जब हम लोग बिना कुछ बोले बिना कुछ किए अगर एग्रीमेंट कहते हैं वो इंप्लाइड एग्रीमेंट का एग्जाम्पल है। जैसे आप चाय वाले की दुकान पर जाते हो, दस रुपए का नोट उसको थमाते हो और कुछ नहीं बोलते हो, वो क्या करेगा, आपको आईफोन निकालेगा और देगा कि भैया बात कर लो। अरे बोलते क्यों नहीं? नहीं सर, क्या देगा? चाय देगा। क्या आपने उसको कुछ बोला? नहीं, वो समझ गया ना। आपने उसको पैसे दिए, आपको उसको अच्छा पैसे उसको दे दिए, वो लेके चुपचाप रख लिया, कुछ नहीं कर रहा, इधर उधर देख रहा है। क्या करोगे? कूटोगे नहीं, मारोगे नहीं? हाँ सर, क्योंकि मेरा पैसा रख लिया ना, हम तो चाय के लेने के लिए आए हैं। तो याद रखोगे यहाँ कंसिडरेशन तो है ना, मैं उसको पैसे दे रहा हूं, उससे मैं क्या ले रहा हूं, चाय ले रहा हूं ना। तो यहां पर यह कहलाएगा इंप्लाइड एग्रीमेंट, ठीक है। आप जैसे बस से जाते हो, रेलवे में जाते हो, टिकट कटवा लिए, अब टिकट कटवा लिए तो क्या ड्राइवर को जाके बोलते हो काने भैया सुनो ना मुझे कलकत्ता जाना है, कलकत्ता छोड़, नहीं कुछ नहीं, मेरे पास टिकट है, देखा अच्छा यहाँ जाना है, दे दिया। आप कूपन कटवाते हो, किसी भी चीज का कूपन कटवा लिए, ले गए जाके, सब पता होता है, that is a implied agreement. समझ में आ गया? तो ये थे हमारे काइंड्स ऑफ एग्रीमेंट, इसको समझ लीजिए।
और अगर आपको समझ में आ रही हो, वीडियोस अच्छा लग रहा हो, तो आप प्लीज़ कमेंट करें। और जैसा मैंने लाइव सेशन के बारे में बताया है, आपको मैं संडे को लाइव सेशन भी दे दूंगा। और आपको अगर अच्छा लगा ये वीडियो तो ज़रूर शेयर करें, मैं इसका नेक्स्ट पार्ट भी बना दूंगा। देखो वीडियो को मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा लंबा कर दूंगा तो आप आधा वीडियो देखोगे फिर सो जाओगे। हर एक टॉपिक को मैं डील कर दूंगा, हर एक टॉपिक का नोट्स, क्योंकि आपको नोट्स भी बनाने हैं, ठीक है। और आपको जब भी लगेगा मैं उसमें लिख भी दूंगा कौन किसका टॉपिक का है, कौन किस टॉपिक से रिलेटेड है। आप उससे क्या करोगे, जिस चीज़ को आप भूल गए बस उस वीडियो को खोलोगे, इसका मैं पार्ट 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 बना दे रहा हूँ, ठीक है, जो exam तक आपको बहुत अच्छे तरीके से कवर अप हो जाएगा। तो आज मैं ये वीडियो यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। आशा करता हूं हम लोग जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। बाय।